फाइनली दोस्तों, सच में Varun Dhawan के फैंस का इंतज़ार खत्म होने वाला है और ये इंतज़ार सिर्फ Baby John के लिए नहीं बल्कि कई सारे रीजन से ख़त्म होने वाला है। जैसे कि Varun Dhawan का कमबैक होने वाला है, वो भी इंतज़ार खत्म होने वाला है। इसके अलावा Baby John फिल्म से आप लोग अपडेट का इंतज़ार कर रहे थे, वो इंतज़ार भी खत्म होने वाला है। साथ ही साथ आप लोग Citadel वेब सीरीज से अपडेट का इंतज़ार कर रहे थे, वो इंतज़ार भी खत्म होने वाला है। और आप लोगों की डिमांड थी कि Varun Dhawan को एक्शन फिल्मों में काम करना चाहिए, तो वो इंतज़ार भी खत्म होने वाला है। मतलब कि Varun Dhawan पूरी तरह से एक अलग हीरो बनकर आ रहे हैं, जिसके चलते आप सभी लोगों की सभी डिमांडें पूरी होने वाली हैं। सबसे पहले तो आपकी जानकारी के लिए बता दें, आज Baby John फिल्म से जैकी श्रॉफ का पोस्टर आ चुका है, जहां पर आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं। मतलब कि हम कह नहीं सकते कि जैकी श्रॉफ का इतना खतरनाक ट्रांसफॉर्मेशन कर दिया है इस फिल्म में, वो भी अटली ने। अटली के अंदर मास फिल्में बनाने का एक अलग ही लेवल का जुनून है और आप लोग इस फिल्म को देख सकते हैं। Varun Dhawan का आप लोगों ने लुक देखा था, जो कि Varun Dhawan को पूरी तरह से चेंज कर दिया था। और यहाँ पर जैकी श्रॉफ का लुक देख सकते हैं, जो कि जैकी श्रॉफ को भी एक अलग ही लेवल का मैन बनाकर रख दिया है इस फिल्म में। बहुत ही डेंजरस विलन रहने वाले हैं जैकी श्रॉफ इस फिल्म के अंदर। जैकी श्रॉफ के मुंह में सिगरेट है, जिसके चलते जैकी श्रॉफ का लुक पूरी तरह से किलर लग रहा है। वैसे अपडेट के बारे में बात करें तो कल Baby John फिल्म से ग्लिम्स आने वाला है, क्योंकि कल दशहरा है, जिसके चलते इस फिल्म के मेकर्स फिल्म का ग्लिम्स रिलीज करेंगे। साथ ही साथ और हम अपडेट के बारे में बात करें तो 15 अक्टूबर को Citadel वेब सीरीज का ऑफिशियल Trailer आएगा, जहां पर Varun Dhawan ने खुद अनाउंसमेंट किया है। साथ ही साथ एक्शन के बारे में बात करें तो Varun Dhawan के पास अब एक्शन फिल्मों की लाइन है, जैसा कि Citadel जो कि एक्शन वेब सीरीज है, Baby John जो कि टोटली मास एक्शन फिल्म है, फिर बॉर्डर टू जो कि एक एक्शन फिल्म रहने वाली है। तो Varun Dhawan के फैंस के लिए सभी बहुत अच्छे अपडेट निकल कर आएंगे और मुझे लगता है कि Varun Dhawan अब बहुत बड़े हीरो बनने वाले हैं। वो दिन गए जो कि Varun Dhawan के फ्लॉप दिन थे, जैसे कि Coolie number one, Kalank, H D three D, ऐसी फिल्मों की वजह से Varun Dhawan का कैरियर बहुत ज़्यादा डाउन हो गया था। लेकिन फिर भेड़िया फिल्म ने Varun Dhawan को एक अलग इंसान बनाया और अब Varun Dhawan Baby John फिल्म के बाद नेक्स्ट लेवल पर पहुंचने वाले हैं। तो कमेंट कर कर बताना आप लोग Baby John फिल्म के ग्लिम्स के लिए कितने ज़्यादा एक्साइटेड हैं, कमेंट कर कर ज़रूर बताना।